यह जो हमारे सामने द्रश है मालेवंता हिल का है हंपी में कई छोटी छोटी पाडियां है उन पाडियों में से यह एक पाडी है जहाँ पर बहुत कम लोग आते हैं यहां हम देखते हैं बड़े-बड़े बोल्डर्स के बीचों बीच एक उची पाहडी पर एक द्रश्य जो की हमें पुरे हमपी शहर को दिखाता है यहां पर चट्टानों को देखकर ऐसा लगता है किसी बहुत बड़े दानाव ने चट्टानों को एक की उपर एक उठा कर रखा है यह प्रांगन है मालेवन्त रगुनात मंदिर का और यहां की दिवारों पर एक विचित्र तरह की आइकोनोग्राफी और चित्रन मिलता है यहां पर हमें दिवार पर बहुत बड़े बड़े आकार की अलग अलग तरीके के समुद्री जीव, जन्तू, पचलियां और कुछ ड्राइगन्स मिले इनको यहां पर क्यों बनाया गया है और यह क्या प्रेजेंट करते हैं हमें नहीं पता लेकिन यहां देखकर इस तरह के जीव पुराने समय में शायद कभी रहे होंगे ऐसा हो सकता है यह जो प्रांगण है यह प्रांगण मालेवन्ता पहड़ी पर श्री रगुनात मंदिर का है जहां पर हम अलग अलग तरह के समुद्री जीव, जन्तू इस दिवारों पर देखते हैं जब हम पहड़ी पर चड़ते हैं तो यहां पर हमें बड़े बड़े रॉक बुल्डर्स नजर आते हैं और यहां पर हमें एक और बड़ी ही अजीब सी चीज नजर आई यहां पर हमने देखा कि पहड़ी के उपर एक जगह थी जहां पर प्राचीन लोगों ने कुछ शिवलिंग और नंदी जी की काफी मूर्तिया बनाई हुई हैं यहां पर खड़े ओकर हम पूरे हमपी शहर का दरश्य देख सकते हैं अनफॉर्चनेटली इस जगह पर बहुत कम लोग आते हैं क्योंकि इस पहड़ी पर चड़ने का रास्ता आसान नहीं है यहीं एक बहुत बड़े बोल्डर पर एक मंदिर बनाया हुआ है और इसी मंदिर के बगल में हमें यह जो आश्यर शकित करने वाला एक कंस्रक्शन मिलता है यहां हम बाते हैं छोटी छोटी दिवारों के बीच में एक रक्टेंगुलर सेक्शन में बीच में एक चैनल है और इस चैनल के आसपास हमें कई शिवलिंग और नंदी जी के अलंकरण मिले यहाँ पर हम देखते हैं छोटे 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 शिवलिंग जैसे कुछ बनाए गए हैं और उनके सामने नंदी जी बनाए गए हैं हर शिवलिंग में पानी जलाबिशेक करने के लिए एक चैनल बनाया गया है जो जो भी वस्तू को जलाबिशेक किया जाएगा शिवलिंग से होते हुए नंदी जी के पास और वाँ से होते हुए उस चैनल में चला जाता है दौनों तरफ से मेट्रिकल हमें दूसरे जगह पर भी कुछ नंदी जी की मूर्तियां अलंकरन मिली यहां दो चीजें हमने देखी एक तो दिवारों पर अजीब तरह के जल प्राणी समुद्री प्राणी बनाए गए हैं वो क्या दर्शाते हैं क्यों बनाए गए हैं अगर आपको इसके वारे में कुछ जानकरी हो तो टिपडी में जरूर लखिएगा यह चोटा सा वीडियो था हम्पी के कुछ जाने अंजाने स्थानों का पाहड़ी का अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो और अगर आपको कभी हम्पी में आने का मौका मिले तो यहां पर जरूर आईएगा बहुती सुन्दर जगे है, बहुती प्यारी जगे है वीडियो को दिखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद